जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं Awfis space solutions के आईपीओ के बारे में। बहुत सारे आईपीओ आ रहे हैं, आप सबका एनालिसिस डिटेल में नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम हमारी टीम ने सारे आईपीओ का एनालिसिस आपको करके अपने वेबसाइट पे दे दिए हैं। आप फाइनेंस साथी डॉट कॉम पे जाके सारे आईपीओ का एनालिसिस डिटेल में पढ़ सकते हैं। आज हम लोग जानेंगे Awfis space solutions के आईपीओ के बारे में, इसका प्राइस बैंड क्या है, इसका इशू डिटेल्स क्या है, इसका GMP क्या है, कब लिस्टिंग होगा और आपको अप्लाई करना चाहिए कि नहीं, कितना लिस्टिंग गेन आपको मिल सकता है। जो आईपीओ है वो 22 मई को ओपन हो रहा है और 27 मई तक ओपन रहेगा और इसका प्राइस बैंड जो है तय किया गया है वो 364 से 383 पर शेयर तक रखा गया है। अगर हम बात करें इसका ऑब्जेक्टिव्स का तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहा है और न्यू सेंटर्स खोल रहा है। ये कंपनी जो काम करती है ये ऑफिस सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। ऑफिस सॉल्यूशंस आप जाके यहाँ पर काम कर सकते हैं, आपको ऑफिस का कल्चर मिलेगा। अगर आप एक चेयर लेना चाहते हैं तो एक चेयर ले सकते हैं, आपको केबिन चाहिए तो आप केबिन ले सकते हैं, आपको बड़ा स्पेस चाहिए ऑफिस खोलने के लिए तो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। आजकल जो भी मेट्रो सिटीज में है वहां पर ये कल्चर काफी सालों से चल रहा है और अब अदर टीयर टू सिटीज में भी ये चल गया है, जैसे कि इंदौर, जयपुर वगैरह बाकी शहरों में भी चल चुका है। बेंगलोर, हैदराबाद, मुंबई, दिल्ली, ये जगह पे ऑलरेडी सक्सेस है और काफी अच्छा ग्रो कर रहा है। तो ऑलरेडी नया सेंटर्स खोलने के लिए ये पैसा रेज कर रहा है। कितना पैसा रेज कर रहे हैं? तो पैसा रेज कर रहे हैं टोटल 598 करोड़, जिसमें कंपनी के पास जाएगा 128 करोड़ और बाकी जो है प्रोमोटर्स अपना शेयर सेल कर रहे हैं वो 470 करोड़ का यहां पर प्रोमोटर सेल कर रहे हैं। ठीक है, इसका GMP कितना है? GMP जो है वो 70 से 135 के रेंज में इसका GMP चल रहा है और ग्रोथ वगैरह को देखते हुए GMP एक्सपेक्टेड है 70 से 135 के रेंज में। और बाकी डिटेल्स अगर हम बात करें तो ओपन हो रहा है 22 27 को ये क्लोज हो जाएगा, आपका पैसा वापस आ जाएगा 29 को और 28 को बेसिस ऑफ अलॉटमेंट पता चलेगा। बाकी जो डिटेल्स है यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पर सारा डिटेल्स वैसे दिया गया है कि किसमें रिजर्वेशन है। इंप्लॉय को इसमें छूट भी मिल रहा है, थर्टी सिक्स रुपीज पर शेयर आपको एम्प्लॉय को छूट है। तो जो भी Awfis space solutions का एम्प्लॉय है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, आपको कम प्राइस पे भी शेयर मिल सकता है। बाकी डिटेल्स यहाँ पर क्या काम करती है, flexible work space solutions provide करती है, ये सारा डिटेल्स यहाँ पर दिया हुआ है। ये फर्स्ट है अमोंग टॉप फाइव बेंचमार्क प्लेयर, जो रेटिंग हुआ है उसमें इसका रैंकिंग फर्स्ट आया था। ठीक है, टोटल इसका 169 सेंटर्स है, 16 सिटीज में अभी अवेलेबल है, एक लाख पांच हजार दो सौ अंठावन सीट्स अभी अवेलेबल है। जो टोटल एरिया होता है वो 5.33 मिलियन स्क्वायर फीट होता है। और पूरे अगर हम मार्केट का बात करें, पूरे ऑफिस मार्केट इंडियन का, वो कितना है, तो वो है आपका मार्केट टोटल 832, 832 मिलियन स्क्वायर फीट मार्केट है। और ये ग्रो कितना करेगा, ये 6.3% से एक्सपेक्टेड है कि ग्रो करेगा, जो कि 998 मिलियन स्क्वायर फीट हो जाएगा। बाकी रिस्क फैक्टर्स यहां पर सारा दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। कंपनी अभी करंटली लॉस में है, एक्सपेक्टेड है कि नेक्स्ट ईयर तक ये प्रॉफिट हो जाएगी। तो इसमें जो यहाँ पर आप देखिए सबसे अच्छी बात क्या है इसका, यहाँ पर ग्रोथ देखिए फाइनेंशियल्स में दो करोड़ का सेल था 2022 में और अभी जाके नेक्स्ट 2023 सेल्स में ऑलरेडी 110 परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला। और पिछले नौ महीने में 31 दिसंबर 2023 तक ही ऑलरेडी नौ महीने में भी 616 करोड़ कर चुका है। और यहाँ पर देखिए इसका लॉस भी काफी कम हो गया है। यहाँ पर भी देखिए ईपीएस भी कम हो रहा है लॉस, और यहाँ पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो लॉस है वो भी काफी कम है, मात्र 18 करोड़ का लॉस बच चुका है। स्टार्टअप है और अच्छा परफॉर्म कर रहा है। बाकी अगर हम हम डिटेल्स देखें, बाकी डिटेल्स तो काफी अच्छा है। आरओसी देखिए 25 परसेंट है, काफी अच्छा है। अगर हम बात करें इसका कि आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए कि नहीं, तो सारे चीज देखते हुए कि फाइनेंशियल्स काफी अच्छा है, कंपनी अच्छा परफॉर्म भी कर रहा है और एक्सपेक्टेड है कि 20 से 30 परसेंट पैंतीस परसेंट के लिस्टिंग गेन इसमें बन सकता है। तो जो भी रिस्की इन्वेस्टर है वो इतने लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं या पोस्ट लिस्टिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए आप फाइनेंस साथी डॉट कॉम पे जाइए, कंपनी क्या करती है सारे डिटेल्स में, रिव्यू भी सारे डिटेल्स में लिखा हुआ है, रिस्क भी सारे डिटेल्स में लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। बाकी और भी अदर्स आईपीओ के बारे में भी यहाँ पर चर्चा किया गया है, आप उस आईपीओ के बारे में भी सारा देख सकते हैं। Thank you so much. अगर वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर शेयर करें और लाइक करें और कमेंट में हमको जरूर बताइए कि लास्ट आईपीओ आप किसमें अप्लाई किए थे, आपको आईपीओ में अलॉटमेंट मिला है कि नहीं। Thank you so much.